नमस्कार दोस्तों, परीक्षा से पहले अंतिम प्रहार। मित्रों, बात कर रहे हैं हम कंप्यूटर की। एग्जाम से पहले हम ये 100 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आ रहे हैं दोस्तों, जो कंप्यूटर के बेसिक नॉलेज से रिलेटेड है और इनसे आपको हर एग्जाम में, कोई सा भी एग्जाम हो, आपको इनसे जरूर क्वेश्चन एग्जाम के अंदर मिलते हैं दोस्तों। तो अगर आप एग्जाम से पहले इस वीडियो पर आए हैं तो ये 100 प्रश्न आप ध्यान से एक बार जरूर अंत तक देखें दोस्तों। 100 प्रश्न है, 100 के 100 प्रश्न है जो आपके किसी ना किसी प्रतियोगी परीक्षा के अंदर पूछे गए हैं और 2 से 3 बार पूछे गए प्रश्न इस क्लास के अंदर रहेंगे दोस्तों। तो आप अंत तक मेरे साथ बने रहें। एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है? कंप्यूटर का पिता किसको कहा जाता है मित्रों? किसको कहा जाता है? चार्ल्स बेवेज को। कंप्यूटर का पिता चार्ल्स बेवेज को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 2, कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? अगर बात करें कंप्यूटर के विकास की तो कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है दोस्तों? वॉन न्यूमान का। वॉन न्यूमान का सर्वाधिक योगदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3, किसने पहला यांत्रिक कंप्यूटर बनाया जो भविष्य के कंप्यूटर के लिए प्रतिकृति सिद्ध हुआ दोस्तों? यांत्रिक कंप्यूटर, पहला यांत्रिक कंप्यूटर किसने बनाया था? चार्ल्स बेवेज ने बनाया था दोस्तों। चार्ल्स बेवेज ने पहला यांत्रिक कंप्यूटर बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई? आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई थी? 1946 के अंदर। 1946 में आधुनिक कंप्यूटर की खोज हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, कंप्यूटर की भौतिक बनावट कहलाती है। कंप्यूटर की जो भौतिक बनावट है ये क्या कहलाती है? हार्डवेयर कहलाती है दोस्तों। कंप्यूटर की भौतिक बनावट हार्डवेयर कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर के संचालन में प्रयुक्त प्रोग्राम, नियम तथा कंप्यूटर क्रियाओं से संबंधित अन्य लिखित या चिप में दर्ज सामग्री को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सॉफ्टवेयर कहा जाता है। क्या कहा जाता है मित्रों? सॉफ्टवेयर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 7, कंप्यूटर का नियंत्रक भाग कहलाता है। कंप्यूटर का नियंत्रक भाग कहलाता है सीपीयू। सीपीयू कंप्यूटर का क्या है? नियंत्रक भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 है, कंप्यूटर के किस यूनिट को कंप्यूटर का मस्तिष्क माना जाता है? किसको माना जाता है दोस्तों? सीपीयू को। सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क माना जाता है या कहा जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 9, कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग है।
कम्प्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग सीपीयू दोस्तों। सीपीयू कम्प्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग, अगर मस्तिष्क कहा जाता है तो अपने आप ही सबसे महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर जो आंकड़ों की बहुत अधिक मात्रा को भंडार में रख सकता है कहलाता है। ध्यान से समझे क्वेश्चन को। कंप्यूटर हार्डवेयर, कंप्यूटर हार्डवेयर जो क्या कर सकता है, आंकड़ों को बहुत अधिक मात्रा में भंडार में रख सकता है, वो कहलाता है चिप दोस्तों। क्या कहलाता है? चिप कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया है? इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का आविष्कार किसने किया था? जे एस किल्बी ने। जे एस किल्बी ने किया था इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का आविष्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप आईसी पर किसकी परत होती है मित्रों? सिलिकॉन की। तो आईसी पर सिलिकॉन की परत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की पर, परत होती है? जो चुंबकीय डिस्क होती है उस पर किसकी होती है? आयरन ऑक्साइड की। चुंबकीय डिस्क पर आयरन ऑक्साइड की परत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किसमें मापते हैं? किसमें मापते हैं दोस्तों? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये और इस बार एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट भी है। तो कंप्यूटर के अंदर किसी शब्द की लंबाई बिट के अंदर मापी जाती है, बिट के अंदर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, मेगाबाइट में मापते हैं। मेगाबाइट के अंदर क्या मापते हैं दोस्तों? मेगाबाइट एमबी, एमबी के अंदर कंप्यूटर की स्मृति क्षमता को मापते हैं। कंप्यूटर की स्मृति क्षमता एमबी मेगाबाइट के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह, स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई है। स्टोरेज माध्यम है उसकी क्षमता की इकाई इनमें से कौन सी है? बाइट है दोस्तों, बाइट, केबी, एमबी, जीबी, समझे मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, एक हजार चौबीस बाइट बराबर है, एक हजार चौबीस बाइट किसके बराबर होता है दोस्तों? एक केबी के। एक केबी बराबर एक हजार चौबीस बाइट, एक एमबी एक हजार चौबीस केबी, एक जीबी एक हजार चौबीस एमबी। ये तीनों याद रखनी है आपको दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह, किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? ये बग क्या होता है दोस्तों? एरर होता है, एरर, एरर आता है ना मित्रों, उसी को कहा क्या जाता है? बग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, मेमोरी शब्द किससे संबंधित है?
मेमोरी किससे संबंधित होता है? स्टोरेज से मेमोरी संबंधित होता है। किससे? स्टोरेज से। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पीसी का अर्थ है, पीसी का अर्थ क्या होता है मित्रों? पीसी जो व्यक्तिगत कंप्यूटर होता है उसको क्या बोला जाता है? PC, personal computer. Next question में चलते हैं। सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर है, सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर। तो आज तक सर्वाधिक शक्तिशाली है सुपर कंप्यूटर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जो डिजिटल कंप्यूटर होता है वो गणना के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस पर? गणना के सिद्धांत पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर है। सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर कौन सा प्रिंटर होता है दोस्तों? लेजर प्रिंटर होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये आपके। सर्वाधिक तेज गति का printer laser printer. Question number 24, super computer अन्य कंप्यूटरों से किस संदर्भ में भिन्न होते हैं? जो सुपर कंप्यूटर है वो आपका अन्य कंप्यूटरों से किस प्रकार भिन्न होता है दोस्तों? किस प्रकार होता है? परिकलन क्षमता व वृहत स्मृति भंडार के अंदर। परिकलन यानी गणना करने की क्षमता बहुत तेज होती है और स्मृति भंडार भी बहुत अधिक होता है। Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं 25 नंबर, आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर में किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर है, इनके अंदर द्विआधारी अंक पद्धति है। जो द्विआधारी अंक पद्धति का प्रयोग आधुनिक डिजिटल कंप्यूटरों में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है इनमें से? बेसिक, कोबोल, फोर्ट्रान और पास्कल। फोर्ट्रेन है दोस्तों, यहां पे आपका सही रहेगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कंप्यूटर भाषा फोर्ट्रेन किस क्षेत्र में उपयोगी है? किस क्षेत्र में उपयोगी है? विज्ञान के क्षेत्र के अंदर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये, तीन भर्तियों में 2021 के अंदर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कंप्यूटर भाषा कोबोल किसके लिए उपयोगी है? कोबोल है मित्रों, ये व्यवसायिक कार्यों के लिए उपयोगी भाषा होती है। किनके लिए? व्यवसायिक कार्यों के लिए उपयोगी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस कंप्यूटर भाषा का प्रयोग वाणिज्यिक कार्यों में किया जाता है? किस कंप्यूटर भाषा का जो प्रयोग है वो वाणिज्यिक कार्यों में किया जाता है मित्रों? किसका किया जाता है? कोबोल का। व्यवसायिक या वाणिज्यिक एक ही चीज है, क्वेश्चन को चेंज किया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। प्रोग्राम हेतु सर्वप्रथम विकसित की गई कंप्यूटर भाषा। प्रोग्राम के लिए सर्वप्रथम विकसित की गई कंप्यूटर भाषा है फोरट्रेन दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस, अंग्रेजी भाषा के समान उच्च स्तरीय कंप्यूटर भाषा है। अंग्रेजी भाषा के समान उच्च स्तरीय कंप्यूटर भाषा कोबोल है दोस्तों। कौन सी है? कोबोल। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, किस भाषा में सर्वाधिक उपयुक्त डॉक्यूमेंटेशन संभव है दोस्तों? किस भाषा के अंदर? कोबोल के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है आपका तैतीस, फोर्ट्रेन, एल्गोल, पास्कल आदि भाषाओं को सिखाने के लिए किस भाषा को नींव का पत्थर कहा जाता है? तो नींव का पत्थर किस भाषा को कहा जाता है मित्रों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये। बेसिक भाषा को कहा जाता है। किसको? बेसिक भाषा को। अन्य भाषाओं को सिखाने के लिए नींव का पत्थर बेसिक भाषा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जटिल वैज्ञानिक गणनाओं के लिए प्रयोग किया जाता है। जटिल वैज्ञानिक गणनाएं उनके लिए किसको? फोरट्रेन को दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, बेसिक भाषा का प्रयोग निम्न में से किस कार्य के लिए किया जाता है? किस कार्य के लिए किया जाता है दोस्तों? बेसिक भाषा का प्रारंभ में सरल भाषा को सिखाने के लिए बेसिक भाषा का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, भाषा जिसे कंप्यूटर समझता है वह निष्पादित करता है कहलाती है। कौन सी भाषा कहलाती है मित्रों? मशीनी भाषा। मशीनी भाषा कंप्यूटर समझता है और निष्पादित करता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन है? कंप्यूटर भाषा जावा है, इसके आविष्कारक कौन है दोस्तों? सन माइक्रोसिस्टम। कौन है? Sun Microsystem. Next question, question number अड़तीस, अधिकतर कंप्यूटर समझ सकता है। जो अधिकतर कंप्यूटर है आपके वो समझ सकता है अंग्रेजी भाषा सदृश उच्च उच्च स्तरीय निर्देश को दोस्तों। अंग्रेजी भाषा के सदृश उच्च स्तरीय जो निर्देश है उनको समझ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर ग्रिड होता है। ये कंप्यूटर ग्रिड क्या होता है दोस्तों? एक सॉफ्टवेयर अवसंरचना जिसमें कई अभिकलन प्रतिष्ठान जुड़े होते हैं। कंप्यूटर ग्रिड जिसमें बहुत सारे जो अभिकलन प्रतिष्ठान है वो जुड़े होते हैं, एक सॉफ्टवेयर संरचना होती है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस, विंडोज सॉफ्टवेयर का निर्माण किया गया। विंडोज जो सॉफ्टवेयर है इसका निर्माण आईबीएम, एप्पल कॉरपोरेशन, विप्रो द्वारा, इनमें से किसी के द्वारा नहीं। डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, ओरेकल है, ओरेकल क्या है? ओरेकल क्या है? सॉरी, ओरेकल क्या है मित्रों? क्या है? डाटाबेस सॉफ्टवेयर है ओरेकल। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस, कौन सा सॉफ्टवेयर शब्द संसाधन में प्रयोग किया जाता है? शब्द संसाधन में कौन सा सॉफ्टवेयर प्रयोग किया जाता है? यहां पे देखिए शब्द संसाधन, पेज मेकर नहीं, यहां पे ये वर्ड स्टार है ये भी नहीं, एमएस वर्ड भी नहीं, शब्द संसाधन के लिए एमएस वर्ड, तो इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, कंप्यूटर में पासवर्ड सुरक्षा करती है किसकी दोस्तों? तंत्र के अनधिकृत अभिगमन से, यानी कंप्यूटर के अंदर जो कुछ गलत हरकतें करने के लिए घुसते हैं, यानी वायरस, एक वायरस के रूप में समझ सकते हो, वायरस वो नहीं होता है, लेकिन अगर आपने अपने मोबाइल में जो पासवर्ड लगाए हैं तो अगर कोई जो किसी को दूसरे को मोबाइल मिलता है तो वो आपके मोबाइल में कुछ नहीं कर पाता। इसी प्रकार कंप्यूटर के पासवर्ड जिसमें आप करना चाहते हैं आप ही कर सकते हैं कुछ काम, कोई दूसरा उसको छेड़ नहीं सकता। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटरों को टेलीफोन लाइनों का प्रयोग करके डाटा अंतरित करने की अनुमति देता है दोस्तों? कौन देता है? मॉडम। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, कोई कंप्यूटर प्रोग्राम क्या करता है? कोई कंप्यूटर प्रोग्रामर है वो क्या करता है मित्रों? वह कंप्यूटर के लिए सभी प्रकार का चिंतन करता है। तो प्रोग्राम कंप्यूटर के लिए सभी प्रकार का चिंतन करता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटरों वाला देश कौन सा है? सर्वाधिक कंप्यूटरों वाला देश है संयुक्त राज्य अमेरिका दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? कंप्यूटर साक्षरता दिवस दो दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, एक बाइट में होते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन, एक बाइट के अंदर होते हैं बिट कितने होते हैं मित्रों? अच्छा क्वेश्चन है आपके सामने, आठ बिट होते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उनपचास, भारत में सिलिकॉन वैली कहां स्थित है? भारत के अंदर सिलिकॉन वैली बंगलुरु के अंदर है दोस्तों। कहां पर है? बेंगलुरु में। नेक्स्ट में चलते हैं, पहला संक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर है, ध्यान से पढ़ ले क्वेश्चन को, पहला संक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर एनक दोस्तों, ए ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर, भारत में कौन सा कंप्यूटर है जो प्रथम बार यानी सबसे पहले निर्मित हुआ? सिद्धार्थ, सिद्धार्थ भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर। नेक्स्ट में चलते हैं, माइक्रोसॉफ्ट है, माइक्रोसॉफ्ट क्या है दोस्तों?
सॉफ्टवेयर विकास करने वाली एक संस्था है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट क्या है? सॉफ्टवेयर को विकसित करने वाली एक संस्था। नेक्स्ट में चलते हैं, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक है। माइक्रोसॉफ्ट जो कंपनी है उसके संस्थापक पॉल एलन, बिल गेट्स दोनों है दोस्तों, उपरोक्त दोनों, सी ऑप्शन। नेक्स्ट में चलते हैं, माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक है कौन है दोस्तों? जो माइक्रोसॉफ्ट है इसका सह संस्थापक कौन है? पॉल एनल है दोस्तों, और संस्थापक बिल गेट्स है दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं, सूचना राजपथ किसे कहते हैं? सूचना राजपथ इंटरनेट को कहा जाता है सूचना राजपथ। मित्रों आप सभी को बता दूं, ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन लेकर आया हूं आज की क्लास में मैं। बाकी जो कंप्यूटर से रिलेटेड है मैंने तीन क्लासों में सौ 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 से तीन सौ क्वेश्चन और टॉपिक अनुसार मैंने प्लेलिस्ट बनी हुई वहां पर देख सकते हो, टॉपिक अनुसार भी क्वेश्चन करवा दिए हैं, वो क्लासें अटेंड कर लें सभी। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन की ओर। ईमेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? ईमेल का जन्मदाता, बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत कम जगह आपको ये क्वेश्चन है जो देखने को मिलेगा, रे टॉमलिंसन को। ईमेल का जन्मदाता रे टॉमलिंसन को। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन, पेंटियम चिप का आविष्कार किसने किया? पेंटियम चिप है उसका आविष्कार किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपके लिए। किसने किया था? विनोद धाम ने दोस्तों। क्वेश्चन नंबर है अट्ठावन, कंप्यूटर शब्दावली में बग से क्या अभिप्राय है? बग से क्या मतलब होता है कंप्यूटर शब्दावली में? प्रोग्राम में एक गलती दोस्तों, कोई प्रोग्राम है उसके अंदर एक गलती होती है तो वो क्या है? बग है, एरर है दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं, इंटरनेट के क्षेत्र में डब्ल्यू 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 का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? किसके लिए किया जाता है? यानी जो डब्ल्यू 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 है इसका full form world wide web दोस्तों, वर्ल्ड वाइड वेब। नेक्स्ट में चलते हैं, रैम का पूर्ण रूप क्या है? यह भी बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है। RAM random access access memory, random access memory, RAM, R A M. आगे चलते हैं क्वेश्चन इकसठ की ओर। सीपीयू का क्या अर्थ है? सीपीयू का क्या अर्थ होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मित्रों, सीपीयू की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है आपसे। नेक्स्ट में चलते हैं, सीएडी का क्या अर्थ है? सीएडी, सीएडी का क्या अर्थ होता है? Computer aided design, computer aided design, CAD का अर्थ होता है। नेक्स्ट में चलते हैं, आईबीएम का पूर्ण रूप, क्या पूछा आपको? आईबीएम का पूर्ण रूप international business machine. IBM, I से इंटरनेशनल, बी से बिजनेस, एम से मशीन। नेक्स्ट में चलते हैं, सीडी रोम का पूर्ण रूप क्या है? सीडी रोम का पूर्ण रूप पूछा आपको यहां पे, compact disc read only memory. ROM का क्या होता है? R O M, R O M, read only memory, read only memory होता है रोम का। और जो सामने सीडी दिया हुआ है ना आपको यहां पे, कॉम्पैक्ट डिस्क होता है इसकी फुल फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन, सॉरी पैंसठ। निम्नलिखित उत्पादों में से कौन सा उत्पाद पेंटियम ब्रांड नाम से बेचा जाता है? किसको बेचा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये भी दोस्तों। किसको? माइक्रो प्रोसेसर को। किसको बेचा जाता है? माइक्रो प्रोसेसर को बेचा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 66, W W W world wide web के आविष्कार कौन माने जाते हैं? टिम बर्नर्स ली। तो डब्ल्यू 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 के आविष्कार हैं टिम टिम बर्नर्स ली दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, याहू, गूगल एवं एम एस एन ये क्या है दोस्तों? ये इंटरनेट की साइटें हैं, याहू, गूगल, एम एस एन। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़सठ की ओर। कंप्यूटर शब्दकोश में सीडी अक्षरों का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? सीडी अक्षरों का कॉम्पैक्ट डिस्क के लिए। सीडी रोम का अर्थ देखा था, वहां पे बताया था सीडी कॉम्पैक्ट डिस्क। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर 69, निम्नलिखित में से कौन एक कंप्यूटर की भाषा नहीं है? इनमें से कंप्यूटर की भाषा कौन सी नहीं है मित्रों? बेसिक है, सी है, सी प्लस प्लस भी होती है, फास्ट नहीं है, फोर्टेन है। तो यहां पे सी ऑप्शन, फास्ट कंप्यूटर की भाषा नहीं है दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर 70, निम्नलिखित में से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है? सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली इनमें से कौन सी नहीं है? साइबर स्पेस है, अपलोड है, प्रकाश भंडारण ये नहीं है, और मोडेम भी है। तो सी ऑप्शन प्रकाश भंडारण सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर में क्या था दोस्तों? जो पहला इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर है उसके अंदर वाल्व थे दोस्तों। क्या थे? वाल्व। नेक्स्ट में चलते हैं, अनुपम क्या है? यह भी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। अनुपम क्या है मित्रों? अनुपम एक सुपर कंप्यूटर है। क्या है? सुपर कंप्यूटर, भारत में विकसित। नेक्स्ट में चलते हैं, भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया था? किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये। सी डेक ने दोस्तों। किसने? सी डेक ने।
सी डेक ने सुपर कम्प्यूटर परम का आविष्कार किया। नेक्स्ट है, कम्प्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई। कम्प्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई बिट होती है। बिट से बाइट, केबी, एमबी, जीबी दोस्तों, तो सबसे छोटी बिट होती है। नेक्स्ट है, माइकल एंजेलो वायरस है। माइकल एंजेलो वायरस एक कंप्यूटर वायरस है दोस्तों, ये माइकल एंजेलो एक कंप्यूटर वायरस होता है। नेक्स्ट में चलते हैं, सारे कंप्यूटरों में लागू होती है। सारे कंप्यूटरों के अंदर क्या लागू होती है इनमें से? इनमें से मशीनी भाषा लागू होती है मित्रों। सारे कंप्यूटरों में मशीनी भाषा लागू होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एप्पल क्या है? ये एप्पल क्या है दोस्तों? चौथी पीढ़ी का एक कंप्यूटर है एप्पल। एप्पल क्या है आपका? चौथी पीढ़ी का एक कंप्यूटर है। नेक्स्ट में चलते हैं, ऐसी युक्ति, ऐसी युक्ति जो आंकड़ों को आवेगों में परिवर्तित करती है, वह उन्हें टर्मिनल से कंप्यूटर की ओर, कंप्यूटर से टर्मिनल को टेलीफोन लाइन पर संप्रेषित करती है, उसको क्या कहते हैं? मोडेम कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, कौन मस्तिष्क के का, कार्य प्रणाली की नकल करने वाला सबसे तेज गति वाला कंप्यूटर होगा दोस्तों? कौन सा कंप्यूटर होगा? Quantum computer. Quantum computer मस्तिष्क की जो कार्य प्रणाली है एक मानव के, उसकी नकल करने वाला सबसे फास्ट कंप्यूटर होगा ये। नेक्स्ट में चलते हैं, कौन सी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। कौन सी है? अनुपम है दोस्तों, अनुपम भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर। नेक्स्ट में चलते हैं, एक कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर से किलोबाइट अथवा मेगाबाइट यानी केबी और एमबी के रूप में व्यक्त की जाती है। एक बाइट बना होता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन आया। तो एक बाइट है वो किससे बना होता है? आठ द्विआधारी अंकों से दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बयासी, डाटा के प्रेषण की गति को मापने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त एकक यानी यूनिट है। डाटा की जो प्रेषण गति है उसको मापने के लिए प्रयुक्त यूनिट कौन सी है दोस्तों? बिट प्रति सेकंड, बिट प्रति सेकंड, बीपीएस। नेक्स्ट में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरासी, कंप्यूटर, ये कंप्यूटर है क्या दोस्तों? देखिए, आंकड़ों के भंडारण करने वाली एक सक्षम युक्ति कंप्यूटर है।
आंकड़ों के विश्लेषण करने के लिए सक्षम है कंप्यूटर, सही है। पूर्ण गोपनीयता बनाए रखने में सक्षम है कंप्यूटर। कभी-कभी वायरस द्वारा आक्रमित यानी कि रोगी बन जाता है कंप्यूटर, यह भी सही है। चारों सही है कंप्यूटर के बारे में, सभी चारों सही है। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौरासी, कंपाइलर क्या है? ये कंपाइलर क्या होता है मित्रों? कंपाइलर एक ऐसा प्रोग्राम जो उच्च स्तरीय भाषा को मशीन भाषा में अंतरित करता है, यानी कि जो भाषा है उच्च स्तरीय उसको मशीनी भाषा में बदलने वाला यंत्र क्या होता है? कंपाइलर होता है दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर 85, असेंबलर का कार्य। यह असेंबलर क्या करता है? असेंबली भाषा की यंत्र भाषा में परिवर्तित करना, जो असेंबली भाषा है उसको यंत्र भाषा में बदलना। नेक्स्ट में चलते हैं स्पैम। स्पैम किस विषय से संबंधित शब्द है? स्पैम दोस्तों कंप्यूटर से संबंधित शब्द है स्पैम। नेक्स्ट में चलते हैं एएलयू का पूरा रूप। ALU, ALU arithmetic logic unit, arithmetic logic unit किसका होता है? एएलयू का पूर्ण रूप होता है दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर 88, निम्नांकित में से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी पारिभाषिकीय नहीं है? कौन सी नहीं है दोस्तों? लॉगिन है, मोडेम है, पासवर्ड है, पिनाका नहीं है, पारिभाषिकीय नहीं है पिनाका। डी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आपका 89, एकीकृत परिपथ आईसी के आविष्कार से किस पीढ़ी का जन्म हुआ? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के लिए बन सकता है आपके लिए। क्या क्या है? एकीकृत परिपथ यानी कि आईसी के आविष्कार से किस पीढ़ी का जन्म हुआ? तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटरों का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90, चतुर्थ पीढ़ी का मुख्य अवयव था। क्या था चतुर्थ पीढ़ी का मुख्य अवयव? वृहद एकीकृत परिपथ, वृहद एकीकृत परिपथ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 91, सामान्य रूप से प्रयुक्त किया जाने वाला कंप्यूटर है कौन सा है? सामान्य रूप से प्रयुक्त किया जाने वाला कंप्यूटर डिजिटल कंप्यूटर है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, भारत में सर्वप्रथम दिखाई देने वाला कंप्यूटर वायरस, भारत में कौन सा? सी ब्रेन। भारत में सर्वप्रथम दिखाई देने वाला कंप्यूटर है सी ब्रेन दोस्तों। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर 93, अरनेट। अरनेट क्या है? ये अरनेट क्या है दोस्तों? एक कंप्यूटर नेटवर्क होता है अरनेट। क्या है? एक कंप्यूटर नेटवर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, जब इंटरनेट का उपयोग संदेश प्रेषित करने में किया जाता है तो यह सुविधा कहलाती है। इंटरनेट का प्रयोग संदेश प्रेषित में करते हैं तो यह सुविधा ईमेल कहलाती है। क्या कहलाती है मित्रों? ईमेल कहलाती है। नेक्स्ट में चलते हैं, प्रदेश है।
ये प्रदेश क्या है मित्रों? प्रदेश भारत के किसी राज्य को, राज्य का उपनाम नहीं है, ये कंप्यूटर की भाषा होती है प्रदेश। प्रदेश कंप्यूटर की भाषा। नेक्स्ट में चलते हैं, पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों में क्या उपलब्ध नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों में क्या उपलब्ध नहीं है? निर्वात ट्यूब नहीं है दोस्तों, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट में चलते हैं, आधुनिक डिजिटल कंप्यूटरों में किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर है, उनके अंदर द्विआधारी अंक पद्धति का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 98, निम्न में से कौन सा माउस जैसा कार्य करता है? यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत एग्जामों में आया है। माउस जैसा कार्य ट्रैक बॉल करता है मित्रों। कौन? Track ball. Question number 99, logic gate. ये लॉजिक गेट क्या होता है मित्रों? एक प्रकार का सर्किट होता है लॉजिक गेट। लॉजिक गेट एक सर्किट होता है। और अंतिम 100 नंबर क्वेश्चन, टेली सॉफ्टवेयर का प्रयोग किस काम के लिए किया जाता है? टेली सॉफ्टवेयर का, टेली है जो सॉफ्टवेयर है, इसका प्रयोग अकाउंटिंग के लिए, अकाउंटिंग के लिए किया जाता है प्रयोग दोस्तों। तो ये 100 क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन मैं आपके सामने लेकर आया हूं इस क्लास के अंदर। कोई सा भी एग्जाम हो, एक या दो क्वेश्चन इनमें से आपको जरूर मिल जाएंगे। कैसा लगा ये क्लास आपको कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को मेरी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।